साथियों नमसकार योग एवं वैकलपिक चिकिसा चैनल में आप सब का हर्दिक स्वागत हर्दिक अभिनंदन साथियों एक्यूप्रे्सर के इस कड़ी में हम लोग चर्चा करने tuna हैं एक्यू प्रेशर के विभिन प्रकारों में से एक प्रकार है सुजोग एक्यू प्रेशर साथियों पूरू में हमने चर्चा किया था एक्यू प्रेशर के बारे में एक्यू प्रेशर एक्यू और प्रेशर दो सब्दे से मिलके बनाव हैं जिसका अर्थ होता है एक्यू मिन्स सुक्ष्म बिंदू और प्रेशर का अर्थ होता है अपलाई फोश दबाव देना शरी के सुक्ष बिंदू पर दबाव दे कर उप्चार करने की विधा को हमने एक्यूप्रेसर ग्रूप में जाना था एक्यूप्रेसर चेतना के शंतुलन का विग्यान है उर्जा के शंतुलन का विग्यान है एक्यूप्रेसर और एक्यू प्रेशर के जहां तक उद्पत्ती के बारे हमने चर्चा किया था उद्पत्ती अगर इतिहास को दुख्रीगत किया जाए तो do schi किया साथी है तो आयरवेद ही उसके मूल में है जिसे मर्म और नाप भिंदों के बारे में सुची भीदन के बारे में विस्तार से चर्चा है इसके बारे हम पूर्व के दो कड़ियों में चर्चा किया है साथियों अब हम लोग चर्चा करने वाले हैं सुजोग, चिकिसा पदती चुकि सुजोग, ये सब्दः सुंदःी, सु और जग दो सब्दः तसने की आपको महसुस होई है आप कहेंगे साथ ये तो बाहर विदेश की है पर कोई दicker नहीं है पर जो उसकी जो मूल में है उसका आधार भूत तत्व है वो आईरवेट से उद्भूत है आईरवेट की सिध्धान्तों से अभी भूत है इसका अध्यन आईरवेटी ग्रंतों से हुई है तो निश्चित तोर से मानिये कि ये भारती मूल की चिकिसा पद्धती कहीं ने कहीं इसके सिध्धान्त, इसके महत्वपून तर्थ जो है आईरवेद में ही सन्हीद है। तो साथियों, आए हम लोग चर्चा करते हैं विस्तार से बिंदू वाइज की सुजोग क्या है? और सुजोग्च की समय जो प्रयोग किये जाने वाली जो सिध्धान्त है, उस सिध्धान्त का नाम जिसे हम लोग क्रोस्पोंडेंस थियोरी कहते हैं, साध्रिश्यता का सिध्धान्त, वित्रो महत्वपून सिध्धान्त है। इस सिध्धान के बारे हम को जानना चाहिए और जी दिन हम लोगी जान जाएंगे तो समझे देखती की बेवहार को भी जानने लग जाएंगे बेक्ति को पहचानने लग जाएंगे क्योंकि हमारी बोडी लेंग्विच हमारी आकरती विज्ञान सब कुछ इसी सिधानपों के अधारित है तो निश्चित तोर से आज का वीडियो आप लोग के लिए मज़ेदार होने वाला है इसे लास तक आप देखते जाएएगा हम कड़ियों में चलने वाली है निश्चित तोर से हमारे इस एक्यूप्रेशर के जो जिग्यासु हमारे जितने दर्सक है उनके लिए एक महत्वपुन स्रीच और महत्वपुन कड़िसी दोगा ऐसा मेरा उमीद और आसे विश्वास भी है आईए हम लोग देखते हैं सुजो पंचर किया जा सकता है सीड अर्थाद बीज भी लगाई जा सकती है साथ साथ कलर थरेपी का परियोग किया जा सकता है साथियों बहुत सारे चिकिसा पद्धती एक ही प्रकार के एक्यूप्रेशर के जो पद्धती है इसमें अपलाई किया जा सकता है इसलिए सुजोग चि चिकिस्सा पद्दती है और कोरिया से उद्भूत होने के कारण इसका नाम कोरियाई भासा में ही रखी गई है कोरिया में इस थरेपी को सू जोग थरेपी के नाम से जानते हैं सू और जोग यहां पे इस सू जोग चिकिस्सा पद्दती का इंवेंटर है जो उसके जन्म दाता जे-उो, डॉक्तर जे-उो पार्क, फ्राम साउध कोरिया, ये साउध कोरिया के रहने वाले थे, शाउत कोरिया इसके बारे में कहा जा सकता है कि तन विरेशी मन भारती भले ये बाहर जन्म लिये लेकिन उनका चिंतन और विचार धारा सभी के सभी आईर्वेट पर अधारित रहा है साथियों ये सुजोग चिकित सा पदती है दो सब्द से मिलका बना हुए सु और दूसरा जो शब्द है वो है जोग यहां पर सु मिन्स सु का अर्थ होता है पाम पाम मिन्स हाथ की हथेली हाथ की हथेली जो आप देख पार हैं आप अपने हाथ की हथेली को देख लीजिए और दूसरा है जोग जोग का अर्थ होता है फीट का मतलब पैर का तलुवा पैर का तलुवा मतलब मिन्स हाथ की हथेली और पैर का तलुवा इन दोनों शाद्रिशों पर उप्चार दी जाती है यदि इसे सुजोग एक्यूप्रेशर चिकिस्सा कहा जाए तो यह उचित होगा और इसको इस प्रकास परभासित करते हैं तो हाथ की हथेली और पैर के तलवे की सुक्ष्म शाद्रिश बिंदूं को दबाव देकर शाद्रिश का प्रयोग किया जाता है और इन दोनों शाद्रिश्यों पर हमारी शरीर का पूरी की पूरी कोरोस्पोंडेंस साद्रिश आधारित है साथियों ब्रध्यान से इस बात को ध्यान दीजिएगा कि यहां पी साद्रिश अर्थात कोरोस्पोंडेंस एक सिधान्त है साद्रिष्टा का सिध्धान्त है उस सिध्धान्तों के बारे में हमें जानना होगा यह है क्या correspondence theory इस theory के इस चिए सपधती को समझना है तो इस theory को समझना पड़ेगा अन्यथा हम इसे वंचित ही रहेंगे number one इसके सिध्धान्त जो दिया गया उसमें कहा गया है समान आकार प्रकार के वस्तों द्रब्यों में समान प्रकार के उर्जा रथारकार करने की चमता होती है दूसरे सब्दों में कहें तो सीमिलार इस्प्रिट्स लेव इन सीमिलार सेप्स समान आकार प्रकार की वस्तु और जहां समानता का सिध्धान्थ है यहां पे ट्विंश को देखेंगे तो ट्विंश जो होते हैं जिनका स्वरू बिलकुल जैसे आप यहां पे तरीका अहर भिहार खान पान उनकी जो सौंक उनकी इच्छाय सब कुछ सेम होती है कि कहने कर मतलब यही है कि जहां पर आकृती समान होगी तो उसकी प्रकृती भी समान होगी दूसरा यहां पर दिया गया है उर्जा को उत्प्रेरित कर देने मात्र से वह अपना काम स्वेम इ काई की उर्जा में संतुलन बना रहा है अर्थास तरीर किसी भी दाब बिंदूं को दबा कर छोड़ देने मात्र से जैसे पानी में हम लोग एक यदि कंकर डालते हैं तो पानी में जिस प्रदकार की लहरे उड़ती है और वो पूरे किनारे तक फैल जाती है वह से ही हमारे शरीर में की स्पंदन उड़ती है जो स्वयम पूरे शरीर में उड़ जाकि संतुलन के लिए ततपर होते हैं मित्रों कोरोस्पोंडेंस थियोरी इंबेश्ट थियोरी है जो सिजोग चिकिस्था प्रदती है और इस चिकिस्था प्रदती में इस सिध्धान्द का प्रयोग बेतरी नधंग से किया जाता है यदि इसको और समझे घराई में तो आप बॉडि लेंग्विज के बारे में जानते हैं बॉडि लेंग्विज आप किसी बेत्ती के चाल धाल चलने की तौर तरीकों को देख करके आप उसकी गुनों के बारे में पता करते हैं अर्थात उनक कि सारे तकने की यह साध्रिष्टा अर्थात कोर्स्पोंडेंस थियोरी पर अधारित है अर्थात उनकी चाल की तरीका कैसे है चलता कैसे है आप स्रिष्टी में निवास करने वाले सभी प्राणियों जीव जंतों की चाल या गति को आप चरा ध्यान दीजिए और उनकी मेर की तरह और ज्यादा उचक के चलता है कोई लहरा के चलते हैं तो कहने का मतलब यह है कि सभी की जो चाल है उस प्राणी से मेच करता है उनके गूल कहीं ने कहीं उसे मेच खाता ही है यदि आकरती विज्ञान की बारे में बात करें आप देखिए यहां पे तोते आप तो कि पूरे के पूरे तोते ही इंसान हैं, लेकिन हम तोते कि जो एक quality उसके अंदर में, वह quality निश्चीत तोर से इस बैति के अंदर में होनी चाहिए. तो क्या हमेशा इसका प्रकृती वैसी हो कि नीश्चीत समय पे अपना जो वास्थ्वी सुरूप है जो अपना गुन है वो समाज के सामने रखता है अर्थाद आकरती ब्यक्ति के प्रकृति को निश्चित तोर से प्रभावित करता है यहां आप इसको देख लीजिए निश्चित तोर से जो जो हमारा चेहरा है हमारी बनावाटे कहा गया ना मुखडा ब्यक्ति के हमारी जो चेहरा है ब्यक्ति के आंत्री प्रकृति का आईना है दरपन है तो हमारा जो मुखवटा हमारा जो चेहरा है चाहे कितने भी चुपाने का प्रयास कीजिए वो सामने आता है तो निश्चित तोर से आप ब्यक्ति के चेहरों को देख करके किसी प्राणियों से बिल सकते हैं और जहां कहीं मेच खाता है तो निश्चित तोर से हमें समझना चाहिए कि उसी अंदर quality है आप इसको देखिए किसी बेत्री के आँख बिल्ली की तरह होती है आप कहेंगो बिल्ली होगी नहीं बिल्ली नहीं होगी लेकिन बिल्ली के अंदर जो जपट्ते मानने की ज आपको मिलेगा ही मिलेगा साथियों अगर उस से तनीक आगे चले तो नेशर ने जो सृष्टी को बनाया है आप इसके पहचानते हैं वालनट यस आप सही सुनें और देख भी सही रहें यह बिल्कुल हमारा यह अकरोट है साथियों अकरोट और आपका ब्रेइन दिमाग को द होता है कटोर होता है वैसे ही हमारा जो मस्तिष्थ है उपर और यह WALNUT के उपर जो चठा हूआ कवर कितना हड़् होता है और जब उसे निकाल दिये जाता है उसमें दो लूप्स है देखें स्व Fellows राइट हेमिस्फियर और लेप्ट हेमिस्फियर और इसमें जो पाये जाने वाला वाइट और ग्रे मेटर है साथियों बिल्कुल होगो मेच करता है और एक मज़दार की बात तो यह है जब आप इसे खाते हैं तो सबसे ज़्यादा एनरजी किसको मिलती है सबसे ज़्यादा क्यों और एनरजी ग्ष्यादा को क्यों इसमान और रिख्यू जहां पर अल्मंट को देखी बिल्कुल आख से मेच दादी मा राध को अगर भिंगा कर के सुबा आपको कोई बी duy वाइपूट खिलार है तो कहती कि आँक की रोशनी बढ़ेगी तो निश्चित मानी वो आलमंड है बादाम आँक से मेच करता है आप खाएंगे तो आपकी रोशनी बढ़ती है उसका सुरूप छील दीजे बिल्कुल वाइट वैसा ही दिखाई पड़ता है तो यह आकरती और यह हमारा कुरुस्पूंडेंस साध्रिश जिस प्रकार से मेच करता है यहां पर देखे हाट हाट का संबन तो हमारी एपल जो हम लोग खाते हैं बिल्कुल कलर को देख लीजिए और उसके लेयर को देखे जहें त्री लेयर यहां पर यहां पर भी है अंदर के मितों साज च चिंबर भी आपका चार है अंदर वैसे ही खाली है देखेजिए आप बीज भरा हुआ है और डाक्टर के पास आप जाते हैं अब इसीने पकड़ करके तो डाक्टर भी आपको कहता है कि आपको सुबह सामें कि एपल खाना चाहिए क्योंकि एपल का जो सुरूप है एपल का सारी मेंगो को देखिए अगर आप सीजन का मेंगो खाले तो पूरे साल बर आपको इस तमक में इसी डिटी और इंडिया इस्टिन की प्राब्लम होने वाले नहीं है तो अदभूत है हमारा ये नेचर का स्यो सिध्धान्त है और जर इश्कों भी देखिए साथियों अंगुर ग्रेप्स और आपके लंग सकी जो एलूलाई है वायू कोस है बिलकुल मेच करता है जब आप अंगुर खाते हैं उसमें सबसे ज़्यादा इनर्जी किसी को मिलती है तो आपके लंग सको है कि मैं ये सब क्यों बता रहा हूँ क्योंकि समान्ता का सिध्धान्त यहाँ पे समान आगार की वस्तु में समान अरुजा Six wy' कि समान अरुजा यहाँ पर निष्चीत हुई है आधारी है उसी तयालतों को यहाँ परतिस्थापित की जा रही है अब हाथ की अथेली और पैर के तल्वे को जरगोर्श देखिए क्या इसमें कहीं हमारी बॉडी का इस्ट्रक्चर दिखाई पड़ रही है क्योंकि साध्रिष्टा का सिध्धानते ही है जहां समानता होगी एनरजी उजा भी वहाँ पे समान होनी चाहिए अब यहां पे आप देख पा रहा हैं बीच मेंने एक इनसान यहां बिकड़ा किया है जरा इसमें जैसे आग, का, नाग, हाथ, पैर सब कुछ दिखाई पड़ रहा है क्या वैसा ही आकरती आपके हाथ के हैंधेली में जरा आप अपने हाथ सामने रखिए और जर देखने का प्रयास किजिए आप जरा पैर उठाईए पैर की तलवी में देखिए कि कहीं उगलियों में, कहीं अंगुठे में कहीं पर आपका क्या आँख का नाग दिखाई पड़ रहा है आपका इमसाब नहीं, यहां तो आड़े तीरचे रेखा बस है साथियों, यही तो समझना है और सबसे मज़ेदार और अदभुत जो विग्यान यहां पे आपके सामने दिखाई पड़ने वाला है वो आपका यही सुजोग का यह साद्रशिता का से धानता है हूब हू मेच करता है आपके हाथ, की हत्हेलियों की आकरती, आपके इनसान की इस जो इस्तुल बाड़ी है, उससे पूरे पूरे मेच करता है सात्यों, आज के कड़ी में हमने आपको साद्रशित बताया है अलग-अलग साद्रशित की तुनना की है और एक ही चीज बचाने का प्रयास किया है जहां पे समानता होगी उर्जा सेम होगी और उर्जा जहां पे सेम होगी तो समझे उस इस्थान को दवाने से उसकी साद्रिश बिंदूओं पे कोई विकार है वो विकार भी वहाँ से दूर होगा ही होगा जैसे आंक में दर्द है तो आंक के साद्रिश को दबाएंगे तो आंक के प्रोग्लम सौल होगा इसकी बारे में हम अगले कड़ी में चर्चा करेंगे आज हम आपको पूरी साद्रिश्ता आप दो बार तीन बार इस वीडियो को रिपीट कीजिए और देखिए समझने का प्रयास कीजिए मैं क्या समझाने का प्रयास किया हूँ और इस साद्रिश्ता जब समझा जाएगे तो आपको सब कुछ समझाता चला जाएगा आप देखते रहें नेस्ट हम कड़ी में आपको पूरे एक एक पॉइंट आपकी आँख हाथ पैर कहां कहां पे बनेगा पूरे विध प्रेटिकल आपको दिखाने वाले हैं मिध हैं आपको अच्छी लगी होगी तो आप इसे लाइक सस्क्राइब कीजिए और अगले कड़ी में हम पुना फिर से आपको सुजोग की पूरी कुरस्पूर्ने साथ कहतेरी में बताने वाले हैं इस्टेप बाइस्टेप आपने इसे ध्यान से देखा थैंक्स फॉर वाचिंग धन्यवाद प्रनाव